आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ TS of Blastula of Rabbit and All Details अच्छा, Rabbit क्या होता है? Rabbit होता है एक Mammal तो सभी Mammals जो होते हैं उनके अंदर Blastula का जो Structure होता है वो सेम होता है हम इसके TS को डिसकस करना है Blastula क्या होता है? Blastula बनता है Zygote बनने के बाद Fertinalization के बाद जो Zygote बनता है इस Zygote के अंदर हो जाती है Cleavage Cleavage के बाद जब 8-Cell Stage होती है 8-Cell Stage को हम बोलता है Morula 8-Cell Stage Morula Stage ऐसी Stage होती है जिसके अंदर कोई भी Cavity प्रेजर नहीं होती इस Morula के अंदर धीर-धीर Cavity बनना स्टार्ट हो जाती है और यह बन जाता है Blastula तो सबसे पहले बनता है Zygote इसके अंदर होता है Cleavage फिर बनता है Morula जो की 8-Cell Stage होती है उसके अंदर आती है Cavity and Cavity के बाद बन जाता है Blastula अब Blastula को लेबल कर लेते हैं Labeling क्या क्या होती है कि Blastula का यह structure होता है अंदर Cavity present होती है इसी Cavity को हम बोलते है Blastosil Blastosil इस Cavity को बोलते है बाहर की जो लेयर होती है Blastosil की protective layer इसको हम बोलते है Trophoblast जो अंदर जो मास यहाँ पर लटकता हो दिख रहा है जैसे यहाँ पर जो होगी बाहर की cavity होगी बाहर की जो होगी cells होगी अंदर ही cavity होगी यहाँ पर हमें लटकते वे इधर cells दिख रहा है इनको बोलते हैं Inner Cell Mass अगर हम इसका Microscopic View देखे तो ऐसा दिखता है तो जो बाहर की cells होगी यह क्या होगी Trophoblast Trophoblast यह होगा Inner Cell Mass Inner Cell Mass जो अंदर होगी यह होगी Blastosil जो की अंदर की cavity होती है तो इस वस अल अबाउट TS of Rabbit और अल देटेल क्लासिक स्टुएल से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटनेटा यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट 84444 पर